वेलकम टू अवियान आईस एकडेमी अवियान आईस एकडेमी में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं शुरुजीत बटाचारया आज आप लोगों को नंबर सिस्टम का एक बेतरिन चीज इसे हम लोग बोलते हैं कॉंपॉजीट नंबर क्या उसके अप्लिकेशन क्या और कैसे कुशन पूछे जारें उस पर बात करेंगे तो सबसे पहले हम बताएंगे composite number क्या है composite number मतलब होता है सहयुक्त संख्या अब पता है यह है क्या इसको हम definition इस तरह समझाएंगे the number has at least three factors the number has at least three factor is called composite number इता है एक दो से होगा चार से होगा प्यों चार को आपते हो को चार इठी कर सकते हैं एक वी दे सकता है एसको हम बोलते हैं composite सबसे पहले यह जानी है क्या मैंने आपको बता दिया अब पुछे जाने वारे सवाल में क्या पूछा जाता है टोटल नंबर ऑफ फैक्टर हिंदी में क्या होगा कुल भाजोगों की संख्या कुल भाजोगों की संख्या अब देखो भाई क्या होता मेरे पास कुल भाजोगो 6 and 12 आप देखे रहो 6 factors है अब ऐसे अगर 12 में तो हम कर लेंगे वगर मान लोग 512 कोई दे दिया तो कैसे करोगे भस गया ममला आप इसका shortcut देखिए सबसे पहले इन number को prime number में break करिए तो prime number मतलब क्या होता है आप इसको break कर सकते 2 square into 3 कई लोग को इस break करने में दिक्कत होगा उसका solution में आपको दे रहा हूँ आप 12 को लिख सकते हो 6 into 2 जहाँ पे 6 prime नहीं है यह लिखेंगे 2 into 2 यह लिखेंगे 2 square into 3 यह रस्ता होगे रस्ता number 1 रस्ता number 2 क्या होता हो भी समझे रस्ता number 2 यह होता है कि जैसे आपने यह लिखा है उसमें आप क्या कर सकते हो एक बचपन वाला जो method होता था division वाला division rule को follow कर वाएंगे तो आप खुद देखिएगा 2 into 2 into 3 इसको merge करेंगे 2 square into 3 इससे कोई भी number को आप prime number में convert कर सकते हो इस method से अब जैसे यह मिल गया उसके बाद हम क्या करेंगे देखिएगा total factors, total numbers of factors क्या निकलेगा दियान से देखिएगा यह जो कुछ भी power में होगा plus 1 power में 2 था plus 1, power में 1 है plus 1 इसको हम लिखेंगे 3 into 2 कितना answer आएगा 6, यहापे भी कितना answer आएथा मेरे पास 6 ही आया था तो यह हो गया total number of factors अब देखिए अब एक उधारन आपके सामने में और लेता हूँ 36 के कितने factors होगी वो समझिए 36 के मैं लिख देता हूँ 1, 2, 3, 4, 6 9 12 18 और 36 वो चेकर लेते हैं सारा कोई चूटा तो नहीं 9, 6, 12 12, 24, 28, 26 बिल्गु से 3, 3, 6, 3, 9 9 factors आए break कैसे करेंगे बहुत इजी है 6 into 6 कर लो या यह वाल रस्ता फॉलो कर रहा हूँ 2 का स्क्वाइर 2 into 3 पर अच्छे से लिख लेते हैं जल्दी वाज़े नहीं करेंगे 2 का स्क्वाइर into क्या लिखेंगे 3 का स्क्वाइर अब बात किसकी हो रही है total number of factors total number of factors तो क्या आएगा 2 plus 1 और 3 2 plus 1 आगे 2 plus 1 हमने क्या लिखा 2 बार लिखा हमने 2 plus 1 तो कितना आएगा 3 into 3 answer कितना आपके मिल गया 9 यह होगे total number of factors निकालने का तरीका अब अगर अगर कोई generalized रस्ता दिखा दू जिसको आपको याद रहे अगर यह confusion करता है तो उसका जवाब भी देख लिजे अगर हम मानते हैं C एक composite number है ठीक उसको हम break कर सकते हैं ऐसे ठीक तो number of factors total number of factors क्या हैगा M plus 1 N plus 1 R plus 1 यह R है रखेगा dot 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 यह भी dot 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 चलेगा ठीक जहां C क्या है composite number ABC prime number और MNR यह क्या होता है integer क्या होता है integer जैब लोग खुंदिये बोलेंगे पुर्णांग prime number मतलब होता है अभाज्य संख्या C मतलब होता है composite संख्या इसको हम क्या बोलेंगे composite number को हम क्या बोलेंगे हमारे पास composite number मतलब होता है संख्या यह formula बोलो चाहिए technique बोलो इसके थूँ आप निकाल सकते हो यही कारवाई मैंने आगे पियाँ पे किया था यह है आज का shortcut ठीक है तो आप इसके साथ एक चोड़ा सा चीज में आपका और होता ना चाहूँगा वह भी देख लेजिए क्या है वह देखी जरा सा अगर किसी ने यह पूछ लिया कि composite में even factor कितने होंगे odd factor वह भी देखते हैं जैसे माल लीजिए आपके पास एक number है बारह एक, दो, तीन, चार, छे और बारह इसके odd कितने है तर ए और दो दो odd है even कितने होंगे हमारे पास चार even होंगे अब शीक निकालेंगे कैसे shortcut क्या होना चाहिए बारह लिखा पहले प्राइम में ब्रेक करो दो का स्कार चार इंटू तीन या इस तरह निकाल लो odd के लिए हमेशा क्या करेंगे? odd वाला हिस्सा लेंगे ठीक और इसका total वाला rule लगाएंगे क्या होगा? one plus one कितना आ गया? तो odd के लिए हमने क्या किया? सीधा हमने क्या किया? हमारे पास odd वाला हिस्से को लग किया और power को जोड दिया एक और नमबर देखिए साथ है साथ कैसे ब्रेक होगा? दो का स्कार तीन गुने पांच यहां पे दो हमारे पास odd है तो हमने कहा किया दोनों odd को एक साथ ले लिया और हमने कहा कि कह बोला आपको पावरम को एड करिए यह टोटल odd value हमारे पास आएगी वन प्लस वन वन प्लस वन जो आएगा दो इंटू दो कितने अंसर आएगा? चार साथ को ब्रेक करके दिखिए टोटल odd factors चार ही आएगा यह होगे odd factors भी से के लिए अब आते हैं हमारे पास even factors के लिए even factors में यह rule hold नहीं करेगा क्यों नहीं करेगा इसका reason दे सकता हूँ अगर मैं यही rule even पर लागू करता हूँ यहां पर question क्या था 12 2 का स्क्वार 3 आपको even निकालना factors तो अगर किसी ने यह गलती कर लिया कि even पर उठा लेते हैं तो हम क्या करेंगे 2 प्लस 1 पावर में कितने आँगे 3 लेकिन यहां पर तो देखो 4 2 4 6 12 चार factors है मतलब यह rule यहां पर fail हो जाएगा अब सवाल है कि fail हुआ तो क्यों और उसका समाधान क्या है वो भी समझे fail इसलिए होता है कि odd में सिर्व odd होता है even नहीं होता है समझने कोशिश करिए एक और तीन में दोन ही odd है लेकिन even में जैसे 6 है 6 में आपका odd भी आएगा और even भी आएगा इसलिए यह कगाम इस पर hold नहीं करेगा तो क्या हम इसका answer निकाल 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 सकते है इसका भी shortcut है हमेशा देखेगा even जब भी होगा total से odd को minus कर लीजिए क्यों total में odd and even दोनों होता है even के लिए मेरा यह रस्ता काम नहीं कर रहा है तो हमने क्या total के लिए हमारे पास total minus odd कर लिए अब हम देखेंगे total कितना था 12 का 12 क्या total भी यहां निकाल लेते फटा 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 2 प्लस 1 और यह 1 प्लस 1 कितना एगा 3 और 2 कितना एगा 6 6 हो गया total odd कितना था मेरे पास 12 का 12 का कितना odd था 2 total odd तो 6 minus 2 कितना answer आ गया 4 जब भी even निकालना है हमेशा क्या करेंगे total में से किसको minus कर देंगे total में से minus कर देंगे odd को हमारा काम बन जाएगा तो आज आज आपने क्या सिखा composite number क्या था उसके total factors कितनी होते हैं उसके even factors क्या होते हैं और odd factors क्या होते हैं कैसे उसके shortcut तरीके से निकालते हैं ठीक है यह आपके लिए आज हमारा था आगे ऐसे वीडियोस हमारे यहाँ आते रहीएगा आप हमारे चैलन को like करिए subscribe करिए जारा जारा share करिए और comment में भी लिखिये आपको वीडियो कैसा लगा और आपको वीडियो की किस तरह की डिमार्ड है सी सेट में तो मैं वो सारा उस तरह की वीडियोस आपको प्रोवाइड करूँगा including कोशिश यह भी करूँगा कि आने वाले टाइम में old जो paper है उसके questions भी यहाँ पर ही solve करूँगा shortcut trick के साथ इसी के साथ आज का वीडियो करमाप करता हूँ Thank you